हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ मैथ्स के थर्टीन चैप्टर पृष्ठीय क्षेत्रफल और आयतन इसकी प्रश्नावली तेरह दशमलव तीन करेंगे। इस पूरी प्रश्नावली में टोटल आठ क्वेश्चन है सभी को हम इस वीडियो में करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको इस प्रश्नावली में जो जो फॉर्मूले यूज होंगे वो समझा देता हूं। ये पूरी प्रश्नावली शंकु के एक पृष्ठीय क्षेत्रफल पर आधारित है। तो आप अपने सामने देख सकते हैं ये एक शंकु है, शंकु यानी कोन। तो इसकी जो ये है, ये ऊंचाई, इसको हम एच नाम देते हैं। जो ये आधार है ये उसकी त्रिज्या है, आधार की त्रिज्या, इसको हम आर नाम दे सकते हैं। तो ये है स्मॉल आर। ध्यान रखना इसमें ये तिरछी ऊंचाई बड़ी इंपॉर्टेंट है, जिसको कि हम तिर्यक ऊंचाई कहते हैं और इसका सिंबल एल है। तो शंकु की जो तिर्यक ऊंचाई होती है ये होता है root H square plus R square. यहां पर पाइथागोरस प्रमेय काम आती है। आपको पता होगा पाइथागोरस प्रमेय होती है L square is equal to H square plus R square. इस त्रिभुज के हिसाब से जहां पे एल तिर्यक ऊंचाई है, स्लैंट हाइट, और ये जो एच है ये इसकी हाइट है और जो आर है ये इसकी त्रिज्या है, आधार की त्रिज्या। कभी कभार एल दिया होता है, एच दिया होता है, आपको आर निकालना होता है, तो भी सेम फॉर्मूला हम यूज करेंगे। तो एक तो है तिर्यक ऊंचाई। इसके बाद अब बात करते हैं इसके पृष्ठीय क्षेत्रफल की। दो देखो इसमें जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है उसके दो भाग हैं। एक तो ये वाला हिस्सा जिसको हम कहेंगे वक्र पृष्ठ। तो शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसका फॉर्मूला है पाई आर एल। पाई पता है आपको, आर ये त्रिज्या है और एल ये तिर्यक ऊंचाई है, तिरछी ऊंचाई। और इसके साथ में जो ये आधार है उसका क्षेत्रफल क्या होगा, तो ये बिल्कुल मुश्किल नहीं है। आधार आप देख सकते हैं, ये आधार एक वृत्त है, सर्कल। तो इसका क्षेत्रफल जो, जो सर्कल का एरिया होता है, वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर। जब हम इनको प्लस करेंगे तो ये बन जाता है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल या कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। और इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल में हम दोनों को प्लस कर देंगे, यानी जो वक्र पृष्ठ है और जो आधार का क्षेत्रफल है, तो यहां से पाई आर कॉमन आ जाएगा और ये एल प्लस आर है। ये हमारे पास जो यहां पर आप देख सकते हैं, ये इस पूरी प्रश्नावली में उपयोग होने वाले, पूरी प्रश्नावली में यूज होने वाले फॉर्मूले मैंने सारे लिख दिए हैं। आप चाहो तो इनको नोट कर सकते हो। और अब हम एक एक करके इस प्रश्नावली के क्वेश्चंस को करना शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एक शंकु के आधार का व्यास ये है। तो आप जानते हैं कि जो आधार का व्यास होता है ये त्रिज्या का दुगना होता है। तो यहां पर आधार का व्यास ये है 10.5 सेंटीमीटर, तो जो त्रिज्या है रेडियस, ये इसका आधा हो जाएगा इतना सेंटीमीटर। इसको डिवाइड करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है, भाग देने की जरूरत नहीं है, इतना ठीक है। तिर्यक ऊंचाई दी है यानी एल, ये है 10 सेंटीमीटर। इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें निकालना है, तो ये होता है क्या, पाई आर एल। पाई है बाईस बटे सात, आर है ten point five upon two और एल है टेन। तो यहाँ पर ये अगर पॉइंट हटेगा तो नीचे ज़ीरो बढ़ जाएगा, ठीक है ना, या फिर चाहे टेन से मल्टीप्लाई कर दो या ज़ीरो बढ़ा दो। ये ज़ीरो से ज़ीरो कटा, दो से ये गया ग्यारह और ये गया पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और आंसर आ गया one sixty five centimetre square. ये हमारा आंसर है, ठीक है। तो आई होप आपको समझ आया होगा ये सोल्यूशन। क्वेश्चन नंबर टू है, एक शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी तिर्यक ऊंचाई, इस बार तिर्यक ऊंचाई दी है इस क्वेश्चन में, यानी एल ये है 21 मीटर और आधार का व्यास दिया है, तो व्यास है 24 मीटर। तो आप जानते हैं कि जो त्रिज्या होती है ये व्यास की आधी होती है, तो चौबीस बटे दो और ये हो जाएगा 12 मीटर। तो ये दोनों इंफॉर्मेशन हमारे पास है, हमें निकालना है कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहां पर ये हो जाएगा कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये होता है pi R into L plus R. आपको बताया था ना कि ये वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और आधार के क्षेत्रफल को मिलाकर बनता है, तो यहां से अगर हम पाई आर कॉमन ले लें, अंदर एल प्लस आर बचता है। ये यहाँ पे वैल्यूज पुट करते हैं, बाईस बटे सात, आर है बारह, एल प्लस आर, एल इक्कीस है और आर है बारह, तो ये हो जाएगा twenty two upon seven into twelve into ये प्लस करके थर्टी थ्री हो जाएगा। और अब बस यहाँ पर इनको गुणा करना है इनका, तो ये फाइनली आ जाएगा eight seven one two upon seven, ठीक है, इतना सेंटीमीटर, इतना मीटर स्क्वायर सब मीटर में है। और जब हम इसको डिवाइड करेंगे सात से तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं, आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं, ठीक है, दोनों सही हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री है, एक शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ये है, तो शंकु का दिया है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, ध्यान रखना, पाई आर एल, और ये है 308 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये दिया है क्वेश्चन में। तिर्यक ऊंचाई दी है फोर्टीन सेंटीमीटर। हमें ज्ञात करना है आधार की त्रिज्या और शंकु का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, ये हमें ज्ञात करना है। तो सबसे पहले जो हमारे पास ये इंफॉर्मेशन दी है, यहां से आराम से आर आ जाएगा, चूंकि पाई आर एल जो है ये है थ्री जीरो एट, पाई है बाईस बटे सात, आर है, ओ आर तो निकालना है, एल है फोर्टीन, ये कटा तो ये दो आ गया, तो आर हो गया थ्री जीरो एट अपॉन ये, ठीक है, दो से ये कटेगा तो आएगा एक सौ चौवन, फिर ये दो से गया तो ये सेवेंटी सेवन, ये ग्यारह से गया सात और ये है सेवन सेंटीमीटर, आर आ गया है। अब हमें कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, देखो ये तो फर्स्ट पार्ट है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है pi R into L plus R. अब ये वैल्यूज हमें यहाँ पे रखनी है, बाईस बटे सात, आर है सात, एल है फोर्टीन, आर फिर से सात, सेवन से सेवन ये कटा, ये आ गया ट्वेंटी टू इंटू इक्कीस और ये आ जाएगा फोर सिक्स टू सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारा आंसर है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फोर है, शंकु के आकार का एक तंबू दस मीटर ऊंचा है, तो यहां पर जो हाइट है ये है टेन मीटर, उसके आधार की त्रिज्या चौबीस मीटर है, तो आधार की त्रिज्या दी है चौबीस मीटर, ओके नाइस। ज्ञात कीजिए तंबू की तिर्यक ऊंचाई, तो हमें ज्ञात करना है कि एल कितना है, तिर्यक ऊंचाई का सिंबल एल होता है, और तंबू में लगे कैनवस की लागत यदि ये, ठीक है ना, यानी उससे पहले हमें ज्ञात करना होगा, जब हम ये ज्ञात करेंगे कितनी लागत है तो उसके लिए हमें तंबू का वक्र पृष्ठ चाहिए होगा। चलो उस पर आते हैं। सबसे पहला काम तो हमें ये करना है कि एल निकालना है। तो हम जानते हैं L is equal to under root H square plus R square, यानी अगर एच और आर दिए हैं तो तिर्यक ऊंचाई इस फॉर्मूले से हम फाइंड कर सकते हैं। ये है टेन और ये है चौबीस, ये वैल्यूज हम पुट करेंगे और ये हो गया प्लस फाइव सेवेंटी सिक्स, ये हो जाएगा, इनको प्लस करेंगे सिक्स सेवेंटी सिक्स और इसका स्क्वायर रूट होता है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सिक्स।
मीटर। ठीक है, इसका वर्गमूल ये होता है। हमें एल मिल गया है, फर्स्ट पार्ट हमारा आ चुका है। अब सेकंड पार्ट की बात करते हैं। यह है तंबू। तो तंबू में कहाँ यूज होगा, कहाँ हमें तिरपाल लगाना पड़ेगा जो उसका कैनवस होता है, तो ये जो वक्र पृष्ठ उसका है वहां पर हमें ये लगाना होगा, जो उसका ये वाला पोर्शन है, आप समझ रहे हैं, यानी ये वाला इसमें ऐसे बना के तंबू बनाया गया है, जैसे तंबू बने होते हैं। तो यानी हमें वक्र पृष्ठ चाहिए, हमें वक्र पृष्ठ चाहिए, कुल पृष्ठ नहीं चाहिए, क्योंकि नीचे नहीं बिछा रखा है, केवल ऐसे लगा के तंबू बनाया गया है। तो हमें चाहिए वक्र पृष्ठ। तो पहले तो तंबू का वक्र पृष्ठ ज्ञात करेंगे। ये होता है पाई आर एल। तो पहले तो ये ज्ञात कर लेते हैं वैल्यूज पुट करके, बाईस बटे सात, आर है ट्वेंटी फोर और एल है ट्वेंटी सिक्स, तो ये हो गया है, ठीक है। और ये मल्टीप्लाई करेंगे, ये आ जाएगा one three seven two eight upon seven metre square. ये उसका क्षेत्रफल आ चुका है तंबू के वक्र पृष्ठ का। तो कैनवस की लागत क्या होगी, यहां पर लिख देते हैं। अब एक मीटर स्क्वायर सत्तर रुपए का है, तो इतना मीटर स्क्वायर कितने का होगा, तो ये है हमारे पास one three seven two eight upon seven metre square गुणा सत्तर रुपये है एक मीटर स्क्वायर का। कितने का, एक मीटर स्क्वायर का। तो ये मीटर स्क्वायर मीटर स्क्वायर हट गया, मतलब आसान भाषा में आप कह सकते हैं कि इनका सीधा गुणा करना है, लेकिन यह प्रॉपर वे है लिखने का। सात से कटा ये दस आ गया और ये आंसर आ जाएगा one three seven two eight zero रुपये। ठीक है, देखो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, इस जगह पे डिवाइड कर देते हैं, भाग दे देते हैं। मेरा ये मानना है कि आप लास्ट मौके, लास्ट मोमेंट तक भी आप इस तरह की कैलकुलेशन मत करो कि हमें कुछ बड़ा भाग देना हो या बड़ा सा गुणा करना हो, ऐसे आप कभी मत करें, इससे आपका टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि अल्टीमेटली आपने देखा सात से कट ही गया वो, तो यहाँ पे अगर आपने भाग दिया होता तो पूरा वेस्ट हो जाता, उसका कोई फायदा नहीं होता, ठीक है ना। तो इसीलिए क्वेश्चन के बीच में ऐसे भाग देना या गुणा करना, जो यहाँ पे गुणा करना ठीक है, लेकिन ऐसे भाग देना, अगर पूरा नंबर आ जाए तो ठीक है, लेकिन अगर पॉइंट में कुछ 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 आए तो उसको करने का फायदा नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, आठ मीटर ऊंचाई और आधार की त्रिज्या सिक्स मीटर वाले एक शंकु के आकार का तंबू बनाने में तीन मीटर चौड़े तिरपाल की कितनी लंबाई लगेगी, यह मानकर चलिए कि कटाई छटाई में इतना यूज हो गया। चलो ठीक है, इसमें सबसे पहले तो तंबू जो है हमारे पास, इसकी ये जो तंबू बनाया गया है इसकी हमें हाइट दी है और इसकी त्रिज्या दी है। तो इसकी जो ऊंचाई है ये है एट मीटर और जो आधार की त्रिज्या है ये है सिक्स मीटर। ये तो तंबू की बात है।
यहां पर अब आपने तंबू बनाए तो आप बनाने के लिए तिरपाल आपको चाहिए होगा। तिरपाल के लिए आप गए मार्केट, तो बाजार में क्या हुआ, उसने थान में से काट के दिया है ना, पूरा तंबू बना बनाया तो नहीं है, थान में से काट के दिया। इसकी चौड़ाई तीन मीटर है, लेकिन लंबाई कितनी होगी, तो आपने अपना हिसाब किताब लगाया, आपने सोचा कि अच्छा इतना तो लगेगा, साथ में कटाई छटाई में इतना निकल जाएगा, तो ये तो आप उतना लेके आ गए। तो ध्यान रखना, ये जो आप लेकर आए हो, ये जो तिरपाल आप लेके आए हो, इसमें इतना जो हिस्सा है ये उसको सिलाई कटाई में इतना निकल गया है। होता है ना, सिलाई कटाई करने में कुछ निकल जाते हैं, कुछ टुकड़े। तो ये है 20 सेंटीमीटर, अगर हम मीटर में कन्वर्ट करें तो यह आ जाएगा 0.2 मीटर। जो इतना हिस्सा बचा है यहां से लेके यहां तक, अगर मैं इसकी बात करूं, ये जो हिस्सा है ये यूज जितना हुआ है, यानी जिस जो इसका क्षेत्रफल है वो है, तो इतना यूज हुआ है। तो इसकी लंबाई मैं एल मान लेता हूं, तो हम एल निकालेंगे, लेकिन ध्यान रखना लास्ट में हम इसको ये प्लस कर देंगे, क्योंकि हमें तो जो मार्केट से लेके आएंगे हम पूरा ही लेके आएंगे ना। ये ये तो हम नहीं कहेंगे कि ये कटाई छटाई में इतना निकल गया, इसका पैसा हम नहीं देंगे, लाना तो पूरा ही पड़ेगा आपको। तो हम पहले एल निकालेंगे। तो ध्यान से समझो करना क्या है, जो इसका क्षेत्रफल होगा, ये वाला जो वक्र पृष्ठ है जिसमें तंबू बनाया गया है, वो इसके क्षेत्रफल के इक्वल होगा। ये दोनों क्षेत्रफल यहाँ पे बराबर होंगे। ध्यान रखना पूरा नहीं, इतना हिस्सा, इतना हिस्सा, इतना, ठीक है, ये अलग है, ये जो उसकी सिलाई कटाई में निकल गया। तो यहां पर हम लिखेंगे कि तंबू का क्षेत्रफल, ध्यान रखना तंबू का क्षेत्रफल केवल वक्र पृष्ठ इसमें लगेगा, क्योंकि नीचे नहीं बिछा रखा, तंबू में केवल इतना लगा रखा है। तो ये है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ये होता है पाई आर एल। पाई यहां पर क्वेश्चन में लिखा है 3.14 यूज करना है, आर यहां पर 6 है और एल यहां पर एल जो है वो तिरछी ऊंचाई है। अच्छा ये तो है नहीं हमारे पास, तो ये निकालना पड़ेगा, ठीक है, इसका भी ध्यान रखना है। पहले तो हम एल निकालेंगे, तो यहां पर एल ये है under root H square plus R square, यानी under root eight square plus six square, ये हो जाएगा सिक्सटी फोर प्लस थर्टी सिक्स, ये हो गया हंड्रेड और ये हो गया टेन मीटर, ठीक है। तो एल जो है वो टेन मीटर है, तो इसका हम गुणा करेंगे तो चौदह पंचे सत्तर, चौदह छः चौरासी, छः तीन अट्ठारह, और ये आ गया इतना मीटर स्क्वायर, ये इसका क्षेत्रफल है और ये इसके बराबर है। तो यूज हुए, जितना यूज हुआ है इसका क्षेत्रफल, तो उपयोग में जितना तिरपाल आया है उसका क्षेत्रफल, आपको पता है आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणा चौड़ाई होता है, तो हमने ये कर दिया है। अब इनको बराबर करेंगे तो ये हो जाएगा three into L is equal to ये one eight eight point four. तो एल हो जाएगा, यहाँ थ्री से हम डिवाइड करेंगे, तीन छः के अठारह, तीन दूनी छः, तीन आठ चौबीस, इतना मीटर आ गया, इतनी लंबाई, यहाँ से यहाँ तक ये इतनी लंबाई है। तो इसका मतलब कुल लंबाई तो ये होगा 62.8 और इसमें 0.2 वो जुड़ जाएगा जो सिलाई कटाई में निकल गया, तो ये हो जाएगा 63 मीटर और ये हमारा आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, शंकु के आधार की एक गुंबद, ये आधार यहाँ पर गलत लिखा है, ये आकार है। तो शंकु के आकार का एक गुंबज बना है जिसकी तिर्यक ऊंचाई दी है, तो यहाँ पर तिर्यक ऊंचाई है 25 मीटर और आधार का व्यास यह है 14 मीटर। तो अगर व्यास 14 है तो त्रिज्या क्या होगी, इसकी आधी हो जाएगी, तो यह है 7 मीटर। इसकी वक्र पृष्ठ पर इतने प्रति 10 मीटर 100 मीटर स्क्वायर की दर से सफेदी करने का व्यय क्या होगा। तो पहले तो हम वक्र पृष्ठ ज्ञात करेंगे और उसके बाद फिर कितना खर्चा आएगा वो निकाल देंगे हम। तो पहला काम है वक्र पृष्ठ ज्ञात करें। इसका वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल क्या होता है शंकु का, पाई आर एल। पाई है, यहां पर कुछ लिखा नहीं तो हमें बाईस बटे सात लेना है। आर है सेवन एंड एल है पच्चीस, ये कटा और यह आ गया है 550 मीटर स्क्वायर। अब देखो खर्चे की बात, तो देखो दो तरीके इसको लिखने के हैं, या तो आप लिखो कुल व्यय, देखो ध्यान से हैं, कुल खर्चा जो है वो क्या होगा, तो देखो खर्चे का रेट ये है, यानी दो सौ दस रुपये प्रति 100 मीटर स्क्वायर। कितना, दो सौ दस रुपये प्रति 100 मीटर स्क्वायर। प्रति का मतलब ये, ये समझो कि डिवाइड कर रहे हैं, जब भी ये प्रति लिखा हो इसका मतलब डिवाइड कर रहे हैं, भाग दे रहे हैं मतलब। और हमारे पास टोटल तो ये है, तो ये सीधे हो जाएगा, मीटर स्क्वायर से मीटर स्क्वायर कट गया, ज़ीरो से ये ज़ीरो कटा, ये ज़ीरो से ज़ीरो कटा, और ये आ जाएगा मल्टीप्लाई करके इक्कीस पाँच एक सौ पाँच, दस, एक सौ पंद्रह, इतना रुपीस, इतना रुपया आ गया। ठीक है। अच्छा, अगर यहाँ पे कोई कंफ्यूजन है तो मैं आपको इस तरह से बता देता हूँ। देखो, 100 मीटर स्क्वायर सफेदी कराने का व्यय कितना है? दो सौ दस रुपये। एक मीटर स्क्वायर सफेदी कराने का व्यय, तो जब एक के लिए करना हो तो इसका भाग दे देते हैं, और हमारे पास तो 550 है, तो एक मीटर स्क्वायर का अगर ये है तो 550 मीटर स्क्वायर पर सफ़ेदी कराने का कुल व्यय कितना होगा? तो ये हो जाएगा 210 बटे गुणा 550, जीरो से जीरो कटा, जीरो से जीरो कटा, और ये आ गया 1155, और ये हमारा आंसर है। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन है, एक जोकर की टोपी एक शंकु के आकार की है। आप जानते हैं जोकर की टोपी इस तरह से कुछ इस तरह से होती है ना, ये इस, और ये शंकु का आकार है। इसकी जो आधार की त्रिज्या है, तो जो आर है ये है सेवन सेंटीमीटर, और जो ऊंचाई है ये 24 सेंटीमीटर है। इस प्रकार की 10 टोपियां बनाने के लिए आवश्यक गत्ते का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो पहले एक टोपी का क्षेत्रफल निकालेंगे और उसके बाद तब 10 का गुणा कर देंगे। सीधी सीधी सी कैलकुलेशन है। ध्यान रखना, हमें केवल वक्र पृष्ठ इसका निकालना है, क्योंकि टोपी इस तरह बनी है ना, इस तरह से जो गोल वाला इसका एरिया ये वाला होता है, वक्र वाला एरिया क्षेत्रफल, वो हमें निकालना है। और उसका क्या होता है बेसिकली, जिसको हम वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल कहते हैं, पाई आर एल। तो इसमें तो एल है, तो यानी हमें पहले एल निकालना है, तिर्यक ऊंचाई जिसे हम कहते हैं। तो ये यानी ये तिर्यक ऊंचाई होती है, ठीक है, ये वाला हिस्सा। तो ये है H square plus R square. यहाँ पर जो हाइट है ये है 24 और जो आर है ये है 7, तो ये आ जाएगा under root five seventy six plus forty five forty nine six twenty five, और ये आ जाएगा 25 सेंटीमीटर। तो एल ट्वेंटी फाइव आ गया, ठीक है। पाई है बाईस बटे सात, आर है सेवन और एल है ट्वेंटी फाइव, ये कटा और ये आ गया 550 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये एक टोपी का क्षेत्रफल है। तो एक टोपी को बनाने में आवश्यक गत्ते का क्षेत्रफल आया है ये।
तो ऐसे ही एक टोपी को बनाने में आवश्यक गत्ते का क्षेत्रफल यह आया है, तो ऐसे ही दस टोपियां बनाने में कितना आएगा? तो ऐसे ही दस टोपियां टोपी को बनाने में आवश्यक गत्ते का क्षेत्रफल के लिए क्या करेंगे हम, दस का गुणा कर देंगे इसमें और आ जाएगा five five zero zero centimetre square हमारा आंसर है। ओके, क्वेश्चन नंबर एट है, यहां पर क्या है, किसी बस स्टॉप को पुराने गत्ते से बने पचास खोखले शंकुओं द्वारा सड़क से अलग किया हुआ है। तो जैसे आपने सड़क में देखे होंगे ऐसे लगे हुए छोटे छोटे ये लगे होते हैं इस तरह से, तो ऐसे ऐसे पचास लगाने हैं शंकु के आकार के, ये जिनसे डिवाइडर टाइप के ये हम बनाते हैं टेम्परेरीली, उनको उठा के यहाँ से उठा वहाँ भी लेके जा सकते हैं, इस तरह से बने होते हैं। अच्छा, ये पचास हैं। प्रत्येक शंकु के आधार का व्यास चालीस सेंटीमीटर है और ऊंचाई एक मीटर है। तो यहाँ पर जो व्यास है फोर्टी सेंटीमीटर, लेकिन हमें तो सब चीज़ों में त्रिज्या की आवश्यकता पड़ती है, तो त्रिज्या हो जाएगी इसकी हाफ, फोर्टी अपॉन टू यानी ट्वेंटी सेंटीमीटर। ओके, और इसकी ऊंचाई वन मीटर। ध्यान रखना अब ये मीटर है और ये सेंटीमीटर है, तो इसको मीटर में कन्वर्ट करते हैं, तो इसको सौ से हम भाग देंगे तो ये मीटर हो गया है, यानी ज़ीरो पॉइंट टू मीटर। ध्यान रखना जिस तरह से क्वेश्चन आगे बढ़ रहा है, क्योंकि हमें इनको पेंट करना है बाहर की तरफ से और फिर खर्चा बताना है, तो बाहर से पेंट करेंगे तो इसको वक्र पृष्ठ पर पेंट करेंगे हम। तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है हमें और उसके लिए हमें तिर्यक ऊंचाई एल की आवश्यकता होती है। तो तिर्यक ऊंचाई ठीक है, ये फॉर्मूला होता है सिंपल। एच है वन मीटर स्क्वायर, मतलब वन का स्क्वायर करेंगे और यहाँ पे जीरो पॉइंट टू का स्क्वायर करेंगे, तो ये हो जाएगा one plus zero point zero four यानी वन पॉइंट ज़ीरो फोर, और ये होता है one point zero two metre. ये आ गया है, ठीक है। अच्छा, अब एक शंकु का वक्र पृष्ठ हम ज्ञात करेंगे।
और ये होता है पाई आर एल। तो पाई है 3.14, आर 0.2 और एल 1.02। ये हम गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा 0.64056 मीटर स्क्वायर। ये एक शंकु का वक्र पृष्ठ आया है, ध्यान रखना हमारे पास ऐसे टोटल 50 शंकु हैं, तो 50 शंकुओं का वक्र पृष्ठ, ध्यान रखना वक्र पृष्ठ कह सकते हैं या वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल भी आप कह सकते हैं, एक ही बात है। तो इसका वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, इसमें 50 का गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा three two point zero two eight इतना मीटर स्क्वायर। ये तो आ गया शंकुओं का क्षेत्रफल। और अब एक मीटर स्क्वायर का खर्चा है बारह रुपये, तो इसका खर्चा क्या आएगा, तो, तो पेंट करवाने की, जो पेंट करने की दर है वो क्या है, बारह रुपये प्रति मीटर स्क्वायर, ठीक है ना, एक मीटर स्क्वायर का बारह रुपये। तो कुल खर्चा, कुल व्यय, कुल लागत क्या होगी, तो ये आ जाएगा three two point zero two eight और इसमें बारह का गुणा कर देंगे तो ये आ जाएगा final answer three eight four point three three six इतने रुपये, और ये हमारा आंसर है। ओके, आई होप आपके सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ आए होंगे। बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist चेक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर।